तो गाइस कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने चैनल Filmy Box Office पर। बात करेंगे एक बार फिर से फिल्म Suriya बोले तो जय भीम और धमाका को लेकर, जो कि गाइस दोनों ही फिल्में आउटस्टैंडिंग है हर तरफ से, परफॉर्मेंस के तौर पर खास तौर। जी हाँ, सबसे पहले बात करते हैं जय भीम को लेकर, जो कि वास्तव में आउटस्टैंडिंग मूवी है, लेकिन कुछ लोगों ने इस फिल्म को लेकर इतनी नेगेटिविटी फैलाई, कहते हैं ना, जो इसकी रेटिंग थी 9.6 से 9.5 आ चुकी है, यानी कि थोड़ा सा ड्रॉप आया है रेटिंग के मामले में। कलेक्शन तो ड्रॉप जा ही रहा है डे बाय डे, क्योंकि गाइज अब ये फिल्म ऑलमोस्ट क्लोजिंग के कगार पे है। तेईस दिन इसको रिलीज़ हुए हो चुके हैं, जो कि देखा जाए तो बहुत लंबा वक्त हो चुका है। जी हाँ, वेल बात करें अब फिल्म को लेकर, फिल्म रियल स्टोरी पर बेस्ड है और इसमें एक ऐसी घटना, एक ऐसा इंसिडेंट दिखाया है रियल स्टोरी, जो कि आपका दिल दहला देगा और गाइस वास्तव में अमेजिंग है। हर कोई ये नहीं कर सकता जो फिल्म के लीड एक्टर Suriya ने किया है। प्रोड्यूसर ये खुद है और इनकी वाइफ ज्योतिका, इन्हीं की प्रोडक्शन कंपनी थी। फिर बात करें फिल्म को लेकर, जैसे कि डायरेक्शन दी टीजे ज्ञानवेल ने और इसको रिलीज आज तेईस दिन हो चुके हैं और ये फिल्म तेईसवें दिन कलेक्शन कर रही है तीन से चार करोड़ रुपए का, जिसके बाद जो उसका कलेक्शन हो चुका है कम से कम हो गया गाइज अभी तक दो सौ सड़सठ करोड़ प्लस, जो कि अपने आप में एक आउटस्टैंडिंग कलेक्शन है। और ये गाइज जल्दी जल्दी तो क्या ब्लॉकबस्टर का वर्डिक्ट बहुत पहले हासिल कर चुकी है और तीन सौ करोड़ के क्लब में जल्द शामिल होगी। बात करें अब दूसरी फिल्म धमाका को लेकर, धमाका जो कि वास्तव में गाइज छोटा पैकेट है पर बड़ा धमाका कर चुकी है। छोटे से बजट में बनी ये फिल्म बहुत लंबी जाएगी, ये बात सभी को पता है। राम माधवानी के प्रोडक्शन कंपनी डायरेक्शन में बनी ये फिल्म धमाका, जो कि ऑफिशियल तौर पर रीमेक थी Korean movie the terror live की। उसके बावजूद लीडिंग में नजर आ रहे हैं वैसे इस फिल्म में Kartik Aaryan और मृणाल ठाकुर। परफॉर्मेंस का जवाब नहीं यार, बहुत ज़्यादा इमोशनल भी दिखे, बहुत ज़्यादा बोलते हैं ना एकदम शार्प माइंड प्लस कॉन्फिडेंट भी नजर आए इस फिल्म के अंदर हमें Kartik Aaryan. उनका रोल ही कुछ ऐसा था, बोले तो अर्जुन पाठक का। फिल्म काफ़ी अच्छी है, लेकिन जो मेरे को बुरा लगा पूरी फिल्म में वो था उनकी death, boom boom like that. जी हाँ, वेल फिल्म काफ़ी अच्छी है, इसको रिलीज़ हुए छः दिन पूरे हो चुके हैं और छठे दिन ये कलेक्शन कर रही है तकरीबन से तकरीबन बारह करोड़ के आसपास। जो कलेक्शन हो चुका है इसका पिछले छः दिनों के अंदर अंदर वो हो चुका है गाइज कम से कम बयासी करोड़ प्लस। जी हाँ, इसे अगर हिट का वर्डिक्ट हासिल करना है तो इसे कम से कम दो सौ करोड़ का कलेक्शन करना होगा ओटीटी यानी कि नेटफ्लिक्स से, क्योंकि ये नेटफ्लिक्स पर प्रीमियर कर रही है पिछले छः दिनों से। देखते हैं गाइज इसका क्या कलेक्शन जाता है आने वाले टाइम तक। वेल आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताइएगा और साथ ही साथ आपने धमाका और जय भीम देखी तो आपको कौन सी फिल्म बेस्ट लगी ये बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करना। Thank you for watching, keep supporting, bye bye.